Half life Half life basically वो time period होता है जिसके दौरान radioactive element जो है उसके atoms के तदाथ half हो जाती है यानिके अगर वो पहले x है तो उसके element है यानिके x उसके अंदर atoms है वो half रहाज़ जाएंगे for example कि time t के दौरान अगर किसी के पास जो है उस element के निए radioactive element के पास 100% atoms है तो time जब 2T हो जाएगा यानि कि uski half life गुजर जाएगी तो उसके बाद उसके atoms हो 50 रह जाएगे इसी तरीके से जब मजीद half life होगी यान्न कि 3T तो उसके बाद उसके elements के उसे तदाद हो कम होती जाएगी 12.5 रह जाएगी इसी तभी किसी चला चलता चला जाएगा यानि कि वो प्रोसेस जिसके दुराण किसी भी radioactive element की तदाद उसकी radioactive element के अंदर मजूद atoms की तदाद हाफ रहे जए उसे आप कहते हैं कि ये radioactive element है for example कि होता कि ये radioactive element के अंदर जैसे कि हमने last topic में radio activity में बात की की transmission की उसी चीज़ को आज हम further discuss करेंगे होता है कि हमाई पर कोई है radioactive element तो ये radioactive element का atomic mass हो गया और ये atomic number हो गया और ये radioactive element है ये हमें जो है race image करते रहते हैं तो race image करने के बाद ये किसी ना किसी new element में convert होते रहते हैं जिसे हम रिकालते हैं ये transmission है अब ये जो process है ये continuous रहता है ये रुपता नहीं है और खुद बाखुद होता चला जाता है for example कि कोई एक x आपके पास element है radioactive element इसमें क्या किया इसमें alpha ray emit कर दी तो alpha ray emit करने के बाद अब क्या होते कि किसी new element में convert हो जाएगा इसके atomic mass के अंदर भी 4 गुना कमी हो जाएगी और इसके atomic number के अंदर भी 2 गुना कमी हो जाएगी तो इस तरह की कमी से यहां पर जो एक new element बनेंगा y वह as compared to this x से कम atomic number और कम atomic mass रखता होगा तो ये एक new element अभी जो new element बना है इसका atomic number और atomic mass दोनों ही पहरे वहले element से different होते हैं जिसकी विदर से हम इने नाम देते हैं कहते हैं कि जो पहला element है जिसका atomic number और मैस दोनों ही जादे हैं जिससे alpha particle emit हो रहा है इसे हम लोग कह देते हैं कि यह हमारे पस parent element है क्योंकि इसमें alpha re-emit करके एक new element बनाया है और इस new element को हम लोग कह देते हैं कि यह हमारे पस doter element है doter element इसलिए क्योंकि अब इसके जो mass और atomic number है दोनों ही इसके parent element से कम होते हैं अब अगर मैं इसकी जगा यही example consider करूं कि अभी alpha particle element किया था ना तो इसलिए doter element इस तरह की doter element में चले गए जिसके atomic number और mass दोनों में ही change आगया लेकिन अगर यही बहला element जो है जिसका atomic number a और atomic mass जो है वो z है atomic mass जो है और atomic number जो है वो z है अगर यह beta particle emit करे तो beta particle जब यह event करेगा तो क्या होता है कि beta particle की emission के बाद जो new doter element बनता है उस doter element के atomic mass के अंदर तो कोई variation नहीं आती लेकिन जो atomic number है वो यहां पर जो है वो एक unit भर जाता है यानि कि atomic number के अंदर variation आ जाती है लेकिन atomic mass के अंदर variation नहीं आती जब यह जो new element बनते रहते हैं यह अपने parent element से बहुत ज़दा different होते हैं अब यह जो हमारे पास बना है element उसमें atomic number में तो असूली तोर पे आपको होना चाहिए था कि कम ही होनी चुए थी बल्के यहां पर तो मैंने लिखा है कि इसमें इडिशन हो रहा है उसके atomic number में इसकी reason के है इसकी reason यह है कि जो new बने वाला atomic number है उसके मैंस तो वही रहता है जो parent element का मैंस था लेकिन atomic number में variation इसलिए आ जाती है कि हमें मालूम है कि nucleus के अंदर होते हैं proton और neutron जो के nucleons है जब एक neutron है वो beta particle emit करता है तो वो neutron क्या होता है कि वो proton में तबदील हो जाता है जिसकी वज़ा से new production होती है उसको चार्ज है वो एक unit बढ़ जाता है अगर अगर आप इसको एक graph के तोर पर देखना चाहें कि किस तरीके से जो है किसी element के atom जो है वो decrease होते से जाते है ग जाने के पहले time t हो फिर उसका भी lifetime का half range फिर उसका भी half range है तो उस तरीके से graph किस तरीके से हमार पास जो है अपते होता है यह हमारे पस N जो है उस element के number of atom की तदाद है और यह जो time है नीचे वरी x-axis है हमारे बस बिसिकली lifetime है अब lifetime है सबसे पहले हम ले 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 पिर थी जो है ती बैटार गया इसके बात यहाँ इसे आप यह कर लीजे कि यह वन हाफ लाई नग hacking गया真的 हो और यह जो के वन पैक्तू हो मैठ जयेगी ओर वे असिका इसल्राजेब सो से पॉर पदा जाएगी से तरीके से ओं शिकली से है एक्सालीं कर जाएं अर यह जो है पास वो axis में आ जाती है जो है हमारे पास उस element के number of atoms अब for example consider कर लिजे कि उस element के जो number of atoms है वो तकरिबन 16 है अब इसके जो atom है जब कि बिद्कुल initial था कोई भी lifetime start में हुई थी तो उसके जो उस वक्त element थे वो तकरिबन for example यह पर 16 सपोस का लिजे है जैसे उसके half life time शुरू हुई यानिके T by उसके जो है वन बाई 2 हो गया फस्स हाफ लाइफ लाइफ तो फस्स हाफ लाइफ के दुरान उसके number of atoms जो है element के वो half रहे जाएं वो कहलाता है half life तो half life को हम T1 by 2 जो है इस तरह से रिप्रेसंट करते है और यह first half life है तो यहाँ पर जो elements बचे है उस element के atom वो है 8 अब जो दूसरी half life हाजएगी तब जरीची बात है उसमें जो है आजेंगे तकरीबन यहां पर हमारे पास 4 बच जाएंगे अब 4 के बाद क्या आता जाएगा 4 जाएगा 4 जाएगे नीचे जाते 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 मैकसिमम यहां पर जाके तकरीबन हमारे पास रह जाएंगे तो इस हाफ लाइव में आकर हमाने पास 2 रह जए है उनराज जारका हमाने पास ऑनकर दोो शलुट है motions करने यह फिर से ने यहीं होेचीन के जिलिए मैं होज़ा ला वाधिन है हंपार दोन हो इस方向 तो इनवे इस तरीके से decreased pattern आज़ता है तो इस pattern के according आप यह बता सकते हैं कि जो आपके number of atom हैं वो इस तरीके से decreased होते हैं जैसे आपके number of lifetime इंक्रीस करती चली जाती है यानि कि आप बहुत जदा half life बनाते जाएं आप जो है उस element के half life increase करते जाएंगे तो उतना ही उसका number of atoms इंक्रीस करते चले जाएंगे यानि कि आप simply यह कह सते हैं कि दोनों में जो है वो inversely relation आजाता है half life element की और उसके number of atom के दर्मियान आने पास half life आजाती हैं जिसके बारे में मैंने भी बात कि कि जो हमारी half life है टी 1 by 2 यह बिसिकली inversely proportion है जाहिए से बात उसके number of atoms इंक्रीस होते चले जा रहे हैं और यह half life increase होती चली जा रहे है बढ़ती चली जा रहे है तो इनवर्सली रिलेटिटीट है कि जो half life है वो inversely related होती है decay constant के basically तो वो तोटते ही जा रहे है ना changing पे changing होती जा रहे है तो जाहिए से बाते decay उसमें आ रहे है तो decay constant के इनवर्सली proportion है जिसे आप इस तरही किसी बता सकते हैं कि half life है वो is equals to 0.693 by gamma के को जो है lambda के equal आ जाते हैं आपके पास half life और इस चीज़ को जो है e times minus lambda into t times जो है original number of atoms के equal होते हैं मतलब के इसका मतलब यह हुआ कोई radioactive element है तो किसी बी instant किसी बी time किसी बी second के अंदर आप यह find out करना चाह रहे हैं कि इसमें आप कितने जो है atoms बाकी remaining रहे गए हैं तो उसे आप इस तरही के से मालूम कर सकते हैं कि आप यह constant उसके साथ चाह रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि इस element की जो radioactive element है उसकी इस time 1 second, 2 second, 1 minute के अंदर कितनी decay उसमें हुआ है कितने उसके element के atom जो है decrease हुए है तो आपको पता चल जाएगा तो आप एक दूसरे तरीके से भी लिग सकते हैं उसमें आप यह भी कह सकते हैं कि अगर आप किसी भी दौरानिया में यह मालूम करना हो कि कितने number of atom आपके अब रहें गेमस ऐनेमेंट के दौरान तो अगर आप जो है half life की बात कर रहे हैं तो चो total number of atom है उसे भी तूसे डिवाइड कर सकते हैं तो आपके पास पता सल जाएगा कि भी पहली half life के गवरान उसकी जो atom बनाबर हैं तो मैं उसकी according right hand side को भी equal कर सबती हूँ अगर मैं right hand side को equal करूँ की तो एक side पे मैं पस no divided by 2 आचाएगा और दूसरी side है उसमें मैं पास e minus lambda into t into no आचाता है अब उसके बाद अगर मैं ये करूँ कि ये n हो है न और ये e के उपर है minus lambda n times t है तो क्योंना मैं इसके power का positive करने के लिए इसको नीचे ले जाओं इसको मैं denominator के लेके जाओंगी तो ये positive हो जाएगा और e lambda into 10 जो है उसके साथ e की पार lambda into t आचाएगा अब इस t को जो है आप t1 by 2 भी लिख सकते हैं अगर आप सिरफ पहली half life की बात करें तो जब पहली half life की मैं बात कर रही हूँ यानि कि अगर मैं साथ 1 भी लिख दूँ तो कोई फरक नहीं पड़ेगा 1 t into 1 by 2 जो है उसकी जो half life आचाती है तो यहाँ पर मैं उसको उगर लिखूँ तो no divided by 2 is equals to no divided by e lambda की साथ पहली half life t 1 by 2 आचाएगी तो इससे दोनों साइट पे no and o में cancel up कर सकती हूँ यहाँ पर मैं बास 1 by 2 और यहाँ पर मैं पास e lambda उसकी साथ t 1 by 2 जो है remaining गया जाएगा अब अगर मैं इन दोनों साइट का रसी प्रोकर ले लूँ तो कि मैं जो का में एक साइट पर करूंगी को इन के वही का दूसरी साइट पर करना पड़ेगा तो अगर रसी प्रोकर लूँ तो यहाँ पर 2 आजएगा और यहाँ पर e lambda t 1 by 2 आजएगा अब अगर मैं इन दोनों साइट पर logarithm लूँ तो यहाँ पर में पास ln 2 आजएगा और यहाँ पर जब मैं लूँगी तो यह में पास ln e lambda t 1 by 2 आजएगा अब इसके बाद क्या होगा यहाँ पर हम लोग यहाँ पर ही कर लेते हैं ताकि असानी से आपको समझ आजए ln 2 पर जो value होगी है वो हमारे पर 0.693 है और यहाँ पर क्या होता है कि हमें मौलूम है कि लगारथ हमके rule के according यह जो हमारे पार है यह ln से start में आजएगी ln से पहले तो इस वरा से यहाँ पर हमारे पर क्या होगा lambda t 1 by 2 ln e आजएगा और हमें यह भी मौलूम है कि जो ln e है इसको 1 के कोई कहते है इसकी जो आजएती value वो 1 आजएगी तो यहाँ पर lambda t 1 by 2 और यहाँ पर 0.693 तो हमने यही तो बात की थी कि constant के तो अगर मैं lambda को यहाँ पर जाकर divide कर दों तो यह 0.693 by lambda आजएता है जो कि इस चीश को proof पर देता है जिसके बारे में हमने यहाँ पर बात की थी तो यह इसी चोटा सा proof है जिसे आप असानी से समझ सकते हैं कि किस तरीके से आपकी half life आपके decay constant के inversely related होती है इसके बाद अगर हम मजीद decay constant की ही बात करें मतलब कि अबर आप यह कहीं कि आपको alpha decay के बारे में बात करनी है तो alpha decay में जैसे कि हम लोग आप स्टार्टिकल को इमट करता है यानि किस में से जो है alpha particle निकलते हैं तो होता क्या है कि आपके पास यहाँ पे थोरियम बन जाता है थोरियम जो है उसका atomic number 90 और जो इसका atomic mass है वो 234 आजाता है यहाँ पे और इसके साथ इससाथ alpha particle जो कि basically helium है AC2 और इसका atomic mass है 4 वो इमट हो जाता है और बहुत अमांट में energy आजाती है मतलब कि आप यह कह सकते हैं कि uranium ने alpha particle को जब इमट किया है तो उसके बाद वो थोरियम में change हो गया इस तरीके से इसमें transmutation होगी है similarly अब यह जो आपके पास thorium होता है यह thorium क्या करता है कि जब इसमें से beta particle image होते है यह beta particles को image करता है यह हमाँ पास 90 और यह 234 इसमें जब beta decay होती है basically यह beta decay की example में आजएगा जब यह beta decay करता है तो जब यह beta decay की बारी आती है तो उसमें क्या होते है कि यह पे आपके पास protectinium बन जाता है जो कि PA है और इसका atomic mass वो आपके पास आ जाता है कुछ 234 और atomic number जो है वो 91 आ जाता है और इसके साथ ही साथ आपके पास क्या आ जाता ह है उसकी वज़ाँ न्यूक्रियोंस है क्योंकि न्यूक्रियों के दर मजूद जो न्यूट्रोन होता है वो beta particle को image करने के बाद proton में चेंज हो जाता है जिसके वरस यहाँ पे जो new element बनता है उसके atomic number में addition हो जाती है इस वरस यहाँ पे pro-tactinium बनता है क्योंकि atomic number में addition हो जा जब यह emission करता है gamma rays की तो क्यो होते है कि हमारे पास फिर यहाँ पर phosphor सी बनता है और जो के 31 atomic mass और 15 atomic number रहता है और साथ यह साथ गयामा rays इमिट हो जाती है यह gamma rays जाए है बिसकलि हमारे पास photons होती है जिनका atomic number भी कोई नहीं होता और atomic mass भी नहीं होता यह massless जो हो है हमारे प के पास half life आती है और वो जो है element के जो numbers के साथ है वो inversely related होती है यह निकि आपके decay constant के साथ आपकी half life जो है inversely related होती है और जैसे जैसे आपकी half life भड़ती चली जाती है तो उस element के number of atom कम होते चले जाते हैं तो इस तरीके से आज हम लोग ने half life के वारे में डिसक्स किया क्या है और ट्राफमिटेशन क्या चीज़ है